हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए October 2024 की Love Tarot Reading. तो अगर आप जानना चाहते हैं कि October मंथ में आपकी Love Life में क्या हो रहा है, क्या आपके Partner की आपके लिए एनर्जीज रहेंगी, क्या आप महसूस करेंगे आप दोनों के बीच में October मंथ में क्या रहेगा, कौन सी छोटी छोटी सी बातें हैं जिनका ख्याल रख के आप October मंथ की एनर्जीज को बदल सकते हैं, October मंथ में अपनी Love Life को बेहतर कर सकते हैं, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं आप लोगों के लिए October 2024 की Love Tarot Reading. चलिए Scorpios, आप लोगों के लिए देखें कि October 2024 में आपकी Love Life में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली October मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है नाइन ऑफ सोर्ड्स। और ये कार्ड कहता है कि कोई चीज़ आपको किसी लेवल पे परेशान कर रही है। अब देखिए रीज़न सबके लिए डिफर करेगा। ये कार्ड कहीं ओवर थिंकिंग की भी बात करता है, तो हो सकता है कि आप ओवर थिंक कर रहे हैं और जब भी, भी हम ओवर थिंक करते हैं हमारा माइंड स्टोरीज बनाता है और नेगेटिव स्टोरीज ज़्यादा बनाता है और कहीं हम इसी ट्रैप में पड़ जाते हैं और परेशान होते हैं। फिर से कहूँगी रीज़न सबके लिए डिफ़र करता हुआ दिख रहा है, लेकिन ओवर थिंक करते हुए दिख रहे हैं। कोई चीज़ आपको किसी लेवल पे बॉदर कर रही है, आप you know एक स्ट्रेस टेंशन किसी चीज़ को लेकर लेते हुए दिख रहे हैं। और फिर से कहूँगी रीज़न सब Scorpios के लिए डिफर करेंगे, लेकिन डीपर लेवल के लिए यूज्ड का कार्ड कहता है कहीं मन ही मन आपको ऐसे लग रहा है कि Partner ना आपको उतना वैल्यू नहीं कर रहे हैं, एक यूज्ड वाली फीलिंग हो रही है। फिर से देखिए सिचुएशन, सर्कमस्टांसेस, रीज़न इस यूज्ड वाली फीलिंग के सब Scorpios के लिए डिफर करेंगे, लेकिन कहीं you know बहुत ग्रेट आप नहीं महसूस करते हुए दिख रहे हैं। और जब भी, भी हमें ऐसे लगता है ना कि सामने वाले ने हमें यूज़ किया, आप देखिए कुछ के लिए बहुत ही छोटी सी चीज़ हो सकती है, कुछ के लिए थोड़ी बड़ी चीज़ हो सकती है, तो कहीं you know Partner की तरफ से उतना एक रिस्पेक्ट हम नहीं महसूस कर रहे होते हैं, या फिर हमें ऐसे लगता है कि उन्होंने हमारी फीलिंग्स, हमारी इमोशंस या फिर हमको उतना वैल्यू नहीं करा। और इसीलिए यहाँ पर अदरवाइज भी फाइव ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहता है या तो एक मेंटल इमोशनल ब्लॉक आप अपने Partner के लिए महसूस कर रहे हैं, या फिर Partner की तरफ से एक ब्लॉक वाली एनर्जीज आप महसूस कर रहे हैं। या तो आप सोशल मीडिया पे Partner को ब्लॉक कर रहे हैं, या फिर Partner ब्लॉक कर रहे हैं, या आप Partner को अवॉइड कर रहे हैं, इग्नोर कर रहे हैं, या Partner आपको अवॉइड और इग्नोर कर रहे हैं। तो देखिए फाइव ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहीं रिजेक्शन की बात करता है, कहीं you know avoid करने की बात करता है। और फिर से कहूँगी या तो ऐसा आप महसूस कर रहे हैं Partner की तरफ से या आपकी एनर्जीज हैं Partner के लिए।
आपको ऐसे लग सकता है कि आपके Partner वो अटेंशन आपको नहीं दे रहे हैं जो उनको देना चाहिए, जो आप डिज़र्व कर रहे हैं। और कुछ के लिए फिर से कहूँगी स्कॉर्पियोज आपकी तरफ से भी हो सकता है आप उतना Partner के साथ चीज़ों में नहीं इन्वॉल्व होना चाह रहे हैं। और डीपर लेवल के लिए बैड इंटेंशंस का कार्ड कहता है या तो आपके मन में Partner के लिए बुरे ख्याल आ रहे हैं, या फिर आप उनके लिए बैड सोच रहे हैं, या फिर आप अपने Partner की इंटेंशंस को नहीं ट्रस्ट कर पा रहे हैं। और देखिए मैं दोनों ही वर्जन्स इसलिए दे रही हूँ क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, बहुत सारे स्कॉर्पियोज देख रहे हैं, पॉसिबल नहीं है कि सबकी लव स्टोरी में सेम ही चीज़ें हों। यस, एनर्जी लेवल पे ज़रूर सेम होगा, लेकिन सिचुएशन सर्कमस्टांसेस सबके लिए डिफर करेंगे। और डीपर लेवल के लिए फ्लर्टिंग का कार्ड कहता है या तो आप Partner के अलावा दूसरे लोगों से कनेक्ट करना चाह रहे हैं, बातचीत करना चाह रहे हैं, या फिर आप Partner को कैजुअल लेना चाह रहे हैं, या फिर आपको ऐसा लग रहा है कि Partner कहीं आपके अलावा और लोगों से कनेक्ट कर रहे हैं। क्योंकि देखिए आपके कार्ड्स हैं तो आप ज़्यादा या तो फ्लर्टिंग और लोगों से कर रहे हैं, या फिर फ्लर्टिंग अगर नहीं भी है सिंपली you know partner के अलावा और लोगों से कनेक्ट करना चाह रहे हैं। एंड हैंगमैन रिवर्स का कार्ड कहता है कि हो सकता है पीछे आपने काफ़ी कॉम्प्रोमाइज़ेस किए, एडजस्टमेंट्स किए, कहीं डिफरेंट डिफरेंट नज़रिए से भी चीज़ों को समझना चाहा, different different you know perception से भी चीज़ों को देखा और समझा, और कहीं एंड अक्टूबर में आपको ऐसे लग रहा है कि बस बहुत हो गया, अब आप इतने कॉम्प्रोमाइज़ेस नहीं करना चाहते हैं, अब आप उतना एडजस्टमेंट नहीं करना चाहते हैं। और कहीं देखिए कुछ के लिए हो सकता है कि इन सब चीज़ों के होने के बावजूद भी ओवर कॉम्प्रोमाइज़ एडजस्ट आप कर रहे हैं, कहीं किसी लेवल पे थोड़ा सा या किसी भी लेवल पे स्टक भी स्कॉर्पियोज आप महसूस कर सकते हैं। और अब देखते हैं कि आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो यहाँ पे सबसे पहला कार्ड है टेन ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स, और ये कार्ड कहता है या तो आपके Partner आपके साथ बहुत एक सॉलिड स्टेबल सिक्योर Relationship चाह रहे हैं, लॉन्ग टर्म चाह रहे हैं, और इसी से रिलेटेड कहीं चीज़ें इस Relationship में नहीं हो रही हैं या उनको नहीं महसूस हो रहा है, इसलिए थोड़ा सा उनकी एनर्जीज ऐसी हैं, या फिर उनकी फैमिली की इन्वॉल्वमेंट है, इंटरफेरेंस है, या आपकी फैमिली की इन्वॉल्वमेंट इंटरफेरेंस उनको किसी लेवल पे, मैं तो मैं ये नहीं कहूँगी बॉदर कर रही कर रही है, बट यस वो इमोशनल हो रहे हैं, सेंटिमेंटल हो रहे हैं और कहीं ख्वाबों की दुनिया में ज़्यादा रहते हुए दिख रहे हैं। यहाँ पर इंडिपेंडेंट का कार्ड कहता है उनको मन ही मन ऐसा लग रहा है कि भाई वो अपनी इमोशंस, फीलिंग्स या किसी भी चीज़ के लिए आपके ऊपर डिपेंड नहीं होना चाहते हैं। और कहीं देखिए मिड अक्टूबर से लेकर एंड अक्टूबर तक काफ़ी इम्पल्सिव होते हुए दिख रहे हैं। क्विक स्टार्ट का कार्ड कहता है कि जो भी वो कहना चाहते हैं, करना चाहते हैं, जल्दी जल्दी कर रहे हैं, एक हफड़ तफड़ उनकी तरफ से रहता हुआ दिख रहा है। और एट ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है जो भी अगेन वो इस Relationship में चाहते हैं, अगर इस Relationship को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना चाहते हैं तो उससे रिलेटेड एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं।
या फिर अगर उनके ट्रैवल के प्लान्स हैं अक्टूबर मंथ में या अक्टूबर एंड में, तो वो ट्रैवल करते हुए दिख रहे हैं। वो एक ग्रोथ प्रोग्रेस इस Relationship के लिए, इस Relationship में चाहते हुए दिख रहे हैं और उसी से ही related action initiative surface level पे तो ले रहे हैं, लेकिन डीपर लेवल के लिए काफ़ी पिकी, काफ़ी चूजी हो रहे हैं और इस चीज़ का एहसास वो आपको नहीं होने देंगे। आपको वो यही जताएंगे कि भाई देखिए वो कितने आपके लिए एक्शन ले रहे हैं, कितने इनिशिएटिव ले रहे हैं और वो तो फटाफट चीज़ों को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना चाहते हैं, लेकिन मन ही मन के लिए पिकी का कार्ड कहता है कि जो वो सरफेस लेवल के लिए कर रहे हैं उनकी एनर्जीज कहीं you know थोड़ी सी अलग उससे रहती हुई दिख रही हैं। मन ही मन फिर से कहूँगी पिकी होते हुए दिख रहे हैं, मन ही मन कहीं थोड़े से चूजी होते हुए दिख रहे हैं। और अब देखते हैं कि अक्टूबर मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए जो भी आपकी एनर्जीज हों, कहीं आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक किसी ना किसी लेवल पे एफर्ट कर रहे हैं, चैलेंजेस हैं, इश्यूज हैं, मसले हैं, लेकिन फिर भी अपनी तरफ से फिर से मैं कहूँगी कोशिश करते हुए दिख रहे हैं चीज़ों को ठीक करने के लिए। हालांकि देखिए डीपर लेवल के लिए एंक्शियस माइंड का कार्ड कहता है एफर्ट तो कर रहे हैं, मेहनत भी कर रहे हैं, लेकिन मन ही मन एंग्जाइटी हो रही है, रेस्टलेसनेस हो रही है और कहीं मिड अक्टूबर में थोड़ा सा परेशान हो सकते हैं और इक्का दुक्का के लिए हो सकता है ज़्यादा परेशान हो रहे हैं। टॉवर रिवर्स का कार्ड कहता है कि एक ना घुटन सी महसूस कर रहे हैं, ऐसे लग रहा है जैसे कि you know stuck हो गए या जो भी एनर्जी क्रिएट हुई है उस एनर्जी से बाहर नहीं निकल पा रहे हैं, कहीं लिमिटेशंस, रिस्ट्रिक्शंस महसूस कर रहे हैं। कभी-कभी होता है ना, हमें लगता है हम ये कहे करें, हम ये कहें, लेकिन फिर हमें लगता है कि बहुत रूल्स हैं, रेगुलेशंस हैं। रूल्स रेगुलेशंस मैं आपको सिर्फ एग्जांपल दे रही हूँ, लिटरली नहीं है कि आप दोनों के बीच में कुछ रूल्स हैं, हो भी सकते हैं, बट मैं ये नहीं कह रही हूँ। यहाँ पे टॉवर रिवर्स का कार्ड कहता है कि बंधा हुआ, जैसे बोलते हैं ना कि टॉवर के अंदर किसी भी कोठरी के अंदर जब बंद हो जाता है इंसान तो थोड़ी सफोकेशन सी महसूस करता है, क्योंकि उसको ना तो क्लियरली दिख रहा होता है और ना ही उसमें से बाहर निकलने का कोई रास्ता नज़र आ रहा होता है। तो एक वैसी सी एनर्जीज होती है ना, जैसे कि इस जगह से, इस एनर्जी से कैसे बाहर निकलें। और कहीं देखिए एंड अक्टूबर के लिए हाई प्रीस्टेस एंड कोटिंग के कार्ड्स कहते हैं कि चीज़ें किसी लेवल पे रिजॉल्व हो रही हैं और बहुत पैसिवली, बहुत आराम से, बहुत सब्र से आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक चीज़ों को रिजॉल्व करते हुए दिख रहे हैं। हालांकि देखिए ये सब्र, ये पेशेंस Scorpios आपकी तरफ से ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है। आपके Partner के लिए तो हमने देखा कि वो इम्पल्सिव हो रहे हैं, जल्दबाजी कर रहे हैं, आप लेकिन you know बहुत सब्र के साथ चीज़ों को डील कर रहे हैं। और कहीं देखिए उतनी एक्टिविटी आप दोनों के बीच में नहीं होती हुई दिख रही है। किसी न किसी लेवल पे आपके लिए फिर से मैं कहूँगी Scorpios दिख रहा है, आप विड्रॉ कर रहे हैं, उस तरीके से एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं, उस तरीके से खुद को इस Relationship में नहीं इन्वॉल्व कर रहे हैं। आपको ऐसे लग रहा है कि जब तक आप श्योर नहीं हो जाते या फिर बहुत वाइजली आप चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं। और डीपर लेवल के लिए देखिए कोर्टिंग का कार्ड कहता है कि आप दोनों के बीच में जो भी मसले थे वो रिजॉल्व हो रहे हैं। अब सरफेस लेवल के लिए किस तरीके से आप डील करते हैं वो एक चीज़ डिफरेंट है।
बट you know मन ही मन जो भी एक जैसे हमने देखा बैड इंटेंशंस या पिकी, वो किसी लेवल पे रिजॉल्व हो गए हैं। और फिर से सरफेस लेवल के लिए थोड़ा सब्र के साथ, थोड़ा पेशेंस के साथ Scorpios आप चीज़ों को डील करना चाहते हैं। तो ये था Scorpios आप लोगों के लिए October 2024 की Love Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।